देखिए तोप की खासियत ये तोप का डीटेल पूरा दिखा हुआ है 1720 सी स्वीट जैगर्ट फोड में निर्मान हुआ मेरे पत्नी सामने बैठी है तोप को सिर्फ एक पर चलाया गया क्योंकि यहां की खिले की बनावट की वज़े से इसकी लंबाई जो है 20 फीट है गोलाई आट फीट है और 7.5 इंजिसका तरनेल है और 50 टन वज़ेन है इसका जो रेंज है 22 माइल्स है और यह कभी चला ही नहीं एक बर चला और इस पर आने की जरूथी नहीं किसी को पड़ी इकनी उची तोफ है इसलिए बाकिये तोफ यहार इस साइड में तोफ रखा हुआ है तो तोफ का डीटियल नहीं को देखा जाना हुआ है यह मैं इसलिए है और कॉर्नर से फैरिंग रेंज है और वाश्चाबर है बड़ी तूफ के लिए में सब्सक्राइब देख रहे हैं यह तोफ हमें इमेजीन कर सकता कि उस प्रेट में इतना बड़ा तोफ बना गया होगा यह तोफ का साइज देखिया कितना बड़ा साइज तोफ है लोखंड है लोखंड है लोखंड लोखंड मैं समता था कि वीजापूर के तोफ है वही बहुत बड़ा है लेकिन मैं पहली बार देखा कि वीजापूर के सामने कुछ भी नहीं है इतना बड़ा काशारण का उस प्रेट में बनाना तो बहुत बड़ी बात है हमारी पत्न यह तोफ है देखिए यह देखिए यह एक साइड का और अब मैं आपको इदर से दिखा रही हूँ यह वील का डाइमेटर मेरे इसाब से कम से कम यह 15 फिट से कम नहीं है अब दिखिए गुरी इसाइड को ले नहीं पा रही हूँ आगे से दिखा देती हूँ कैमरे में पूरा विल नहीं पाई मैं यह तोप का फ्रेंट पॉर्शन है यह तोप का फ्रेंट पॉर्शन है तोप का जो वील है तोप का वील का साइज मेरे आप से कम से कम 15 फिट होगा बारा बारा फिट होगा डामेटर लेकिन मजदार बात इस तोप को भी फैर नहीं हो सका एकी बार फैर दूप तो यह मुझे जीव लगा मैं कहा चलूँ एचीज को देख रहूं जो आई आई जो चाहिए है आई हम आगा देखे दोफ्लैग एज जो महल है जेगर फोर्ट यह महाराजा का प्राइबिट पोर्टी है उनका फ्लैड नीचे की ओर है एक उपर फ्लाग है नेशनल फ्लाग हमारा है और नीचे उंका फ्लेट उसे पांच कलर है हमारे फ्लाग में तीन कलर है यह अभी इनके वंशद पिंग सिटी जैपुर में रहते हैं जहरे के दिन आते हैं शस्त्र पूजा करने के लिए देखिए एक बड़ और तोप का इस ड सब्सक्राइब करते रहिए और शेयर करते रहिए एसी सीची जों देखने के लिए और हर सहर को देखते रहिए थैंक यू